हाँ अभी सही दिख रहा है भाई हेलो एब्रिबन गाईज कैसे आप सब वेलकम बैक अगें टू न्यू इंडिया नेरा आज इस प्यारे से टॉपिक के अंदर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं ठीक है तो आज कुछ नए अंदाज में पढ़ेंगे सिंपल चिंदी च पॉपलेशन और बिलियन हो गई है लोगों ने कोरोना में धमाल मचाया है कुछ काम दंदा था नहीं बोला सोचो यही कर लेते हैं ठीक है तो चलो फिर शुरुवात करते हैं आप कैसे हो साहिल पवार वेलकम चंदन अभिशेक करुनासंतो स्वराज शेक तन्वीर कैसे हो स यस सर और ग्रेट बहुत बढ़िया चलिए यार सब लोग फटा फट आ जाओ फिर उसके बाद हम फटा फट शुरुवात करेंगे फटा फट ठीक है चलो जल्दी जल्दी सब लोग आ जाओ आज हमारे नए चैप्टर की शुरुवात हो रही है इसाब कहरें नाक से क्यों बोल रहां आनाक से नहीं बोल रहा हूं यार नाक में कुछ है इसलिए बोल रहा हूं थीक है कुछ में यह तब याठीक kilow ठीक नहीं कहां गया सी टाइप का केबल एक मिनट रुक जाओ कभी कभी आँचल में छुप जाए है हाई एक तरफ लिक जाई कभी कभी आँचल में छुप जाए है हाई एक मिनट रुक जाओ किधर गया यार सी टाइप का तो है यह लाइटनिंग केबल का पूस लपड़ा है पट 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 अब पड़ा हो चलो इसी से काम चलाना पड़ीगा अब लपड़ा हो गई लवाही कि इससे काम नहीं बनेगा लग रहा है नहीं बनेगा चलो छोड़ो कोई ना पता में हो चाहिए ठीक है देखते हैं जब तक होगा तब तक पढ़ाऊंगा ठीक ध्यान देना अच्छे से तो लेट्स बिगिन विदी टॉपिक सम्थिंग कुछ नहीं करना पड़ेगा तो आज की इस प्यारे से टॉपिक के अंदर हम लोग शुरुवात करने जा रहे हैं अपने एक नए चैप्टर की तो आज का चैप्टर बहुत ही मजेदार और अच्छा है इसमें नई चीजे पढ़ोंगे कोई कॉंसेप्ट नहीं यह थियरी है रट्टा मार टॉपिक है ठीक है रट्टा मार टॉपिक है एक दम सच कह रहा हूं सही सुना तुम समने तो इग्जैक्ली चलो शुरुवात करते हैं फिर चैप्टर नमर थर्टीन और अपने सब लोग बुक में पेज नमबर 293 पे आजाओ तो 293 पे जब तुम सब आओगे तो नया चैप्टर तुमें मिलेगा हमने सक्सेसफुली इसके पहले सारे चैप्टर खतम कर दिये अब हम यहाँ पे देखेंगे चैप्टर नमर थर्टी तो चैप्टर का नाम जैसे की है चैप्टर नमर थर्टीन और अर्गनिजम सेंड पॉपिलेशन तो इस चैप्टर के अंदर तुम क्या पढ़ोगे देखो मैं तुमें बताता हूँ कि इस चैप्टर के अंदर तुम क्या पढ़ोगे इस चैप्टर के अंदर तुम पढ़ो पिर और हम इस chapter के अंदर पढ़ेंगे बहुत से technique लोग किसके उपर dependent है mortality rate के बारे में कितने लोग पैदा होते हैं कितने लोग रोज मरते हैं इन सब के बारे में इस chapter में पढ़ना है आप सबको समझ में आ रहे हैं कि इस chapter में हम क्या पढ़ने वाले हैं ध्यान रखना इस चीज़ को कितने लोग जिन्दा हैं कितने लोग मरने वाले हैं यही सब इस chapter में पढ़ेंगे कौन से देश के लोग ज़्यादा मरते हैं कौन से देश में ज़्यादा लोग पैदा होते हैं कौन से देश की पईदावार बहुत जादा है कौन से देश की मरत तुदर बहुत जादा है कहां कि लोग कभी मरते ही नहीं है बस पईदा करते हैं किस गाउं में एक महिला से 12-12 बच्चे पईदा होते हैं तो यह सब कुछ पढ़ेंगे भाई यही चैप्टर में हम यह सब कुछ जानने वाले है ठीक है तो लेक्चर जस्ट अभी शुरुवात हुआ है अभी कुछ स्टार्ट नहीं किया नया चैप्टर के शुरुवात की जा रही है तो चलो ठीक है वैसे इंडिया में भी मैंने देखे हैं बहुत सी ऐसी मशीने हैं जिन मशीनों से 15-15 बच्चे easily पइदा हो जाते हैं बिना किसी समस्या के ठीक है ध्यान देने अच्छे से इतनी मशीने हैं कि 15 बच्चे तो आराम से पइदा हो जाते हैं तुमने भी अपने आजु बाजु कही न कही देखा होगा लोग कहते हैं भगवान की देन है, अल्ला की देन है, इसकी देन है, उसकी देन है, बट ऐसा मैंने देखा है कि ऐसी मशीने बहुत ही, मतलब काम वाले हैं, उनको नाम केसी याद रहता रहेगा पंदरा लोगों का, लल्लू एक गजोधर, एक पपू, एक श्रीधर, नमबर ए एक तंबह, तो ऐसे कुछ नाम रखते रहोगे तुम लोग, मतलब कुछ भी नाम रखोगे, जैसे कि माल लोग खाना खाते हुए पैदा हुआ था, तो इसको लगोगे एक खान देस का है, ये बटलया, ये टकल्या, ये चम्ट्या, ये चिप्ट्या, पप्या, सप्या, घर में पाइदा हो जाएंगे पूरी cricket team प्लस एक दो accident होंगे तो भी उसी घर में पाइदा तो यह सब कुछ इसी chapter में बच्चों सिखाया जाएगा चलो शुरुवात करती है आज की इस topic की तो सबसे पहले जानेंगे what is ecosystem ecosystem exactly क्या है इस chapter के अंदर तुम इसके definition सुनोगे बट इस फिर भी बता देता हूँ ecosystem वो एक चीज़ है यह broader concept है broader concept है जिसके अंदर environment भी आता है अब बहुत से अलग-अलग ecosystem में बहुत से अलग-अलग environment हो सकते हैं यह बहुत से अलग-अलग environment में बहुत से ecosystem हो सकते हैं बस तुमारी understanding की उपर है कि जो आजु-आजु का habitat है जिस कंदर probiotic, abiotic Agent सारे सारे presents होती है तो फिर abiotic और Biotic Agent क्या है, बच्चे कहेंगे je to हम को पता है chapter 2 में पढ़ा था Chapter 1 में पढ़ा था जो Biotic Agent है To biotic Agent में वो agent आते है जो जिन्दा रहते हैं जो abiotic है, उसमें मरे हुए हैं जिसमें मरे हुए लोग chapter की शुरुवात करती हैं तो सबसे पहले एक चीज देखोगे page number 293 में फिर तुम्हारे book में आऊँगा और book से ही पढ़ाने वाला हूँ क्योंकि ये topic में कुछ है नहीं वैसे और ना ही इसकी notes मिलने वाली है क्योंकि directly exercise पढ़के जाओ तो natural world around us shows amazing diversity of the forms and complexity लेकिन दोनों पसंद है लेकिन मुसकान को ये नहीं पसंद की राहूल प्रिया के साथ रहे और प्रिया को ये नहीं पसंद की राहूल मुसकान के साथ रहे लेकिन राहूल को दोनों पसंद है तो अब वो करे तो करे क्या फस गया बचारा राहूल तो राहुल की जिंदगी में ये लपड़ा है कि वो किसके साथ रहे क्योंकि उसको तो दोनों पसंद है तो complexity of relation in the sense कि कौन सा animal अपने जिंदगी के लिए क्या करता है कौन सा food खाता है कौन से habitat में रहता है कब migration करता है everything each and every complexity of the relationship समझा की ने समझा ये सारी चीजे important है चलिए आगे की बात करते है natural world around us shows amazing diversity what is the meaning of diversity diversity मतलब होता है वीविधता त्याला मराथी मतलब होता है कि varieties जैसे कि इतनी बड़ी varieties है अब देखो प्रिया के अलग नखरे और मुस्कान के अलग नखरे राहुल दोनों के नखरे सहने के लिए ready है लेकिन उन दोनों को ये नहीं पसंद किये दोनों के नखरे सहे तो वीविधता है जैसे दुनिया में घोडे के अलग variety है फिर उसके बाद घोडों में भी बहुत सी वराइटी आती काला घोडा नीला घोडा फ्रांस का घोडा इंडियन घोडा अलग अलग वैसे हाथी में भी ब्राउन हाथी फिर एक आता है वाइट हाथी ऐसे बहुत सी आते ऐसे शेरों में भी बहुत सी वराइटी है बबर शेर, नॉर्मल शेर, चुहा, तो ऐसे अलग-अलग मतब इस्पेसी दुनिया में है, इसे कहते हैं विविदता, डाइवर सिटी, समझ रहा है, वाइल्ड एलेफेंट जिसको बड़े बड़े दात होते हैं, तो ये सारी कुछ रिलेशन्शिप और तो और उनकी इन दी लिविंग वर्ल्ड, लिविंग वर्ल्ड चैप्टर नंबर वान क्लास्ट 11 में आपने पढ़ा था, जिसके अनदर हमने मैक्रो मॉलिकूल, वट इस दी मैक्रो मॉलिकूल, मैक्रो मॉलिकूल मतलब प्रोटीन होता है, फिर कोई भी कार्बोहईडरेट जैसे ग्लू प्रोकोज, गलेक्टोज, लेक्टोज, माल्टोज, सुक्रोज, है न, ऐसे ऐसे, तो बुल्डोजर, ऐसे सेल्स, टिशूज, ओर्गन्स, इंडिविज्वल ओर्गनिजम्स, फिर पॉपुलेशन, उससे बनती है कम्यूनिटी, इकोसिस्टम, देन बायोम्स, तो कितना प्य मैक्रो मॉलिक्यूल कहते हैं, तो मैक्रो मॉलिक्यूल से सेल बना, सेल से बना टिशू, टिशू से बना ओर्गन, ओर्गन से बना पुरा इंडिविज्वल ओर्गनिजम्स, जो इंसान है, फिर ऐसे बहुत सारे ओर्गनिजम्स आ गए, तो इससे बना पॉपुलेशन, इसस थोड़ा समझा आईगी तो सब कुछ समझ जाएगा दोगो छोटे-छोटे protein के molecules या nucleic acid से बनते हैं cell cell से बनते हैं tissue जिसे हम कहते हैं layer इन ही layerों से बनते हैं हमारे organ जैसे liver, heart, brain ये सब कुछ organ से बनता है individual organ chapter 9 में ये सब पढ़ा था individual organ, organ से बनते हैं population अब बहुत से organism बनेंगे न बहुत से इंसान आगए अब ऐसे बहुत सारे इंसान आएंगे तो वो population कहलाएगी है इंसानों की population है, ये हाथी की population है, ये गधे की population है ये प्रिया की population है, ये अंटी की population है तो यह ऐसी बहुत सी population बन जाती है समझाएगी ने समझाएगी अब ऐसी बहुत सी population है उससे community बनेगी जैसे कि अब community हिंदू की community, momidian की community, America की community, India की community, China की community ऐसी community बन गई बहुत से population मिलाके अब अलग-अलग communities, अलग-अलग ecosystem में रहते हैं जैसे South Indian जल्दी North India के पानी को उसको अच्छा ने लगेगा बट हम Indians तो फटा सा variety बहुत है अब Indian बन्दा अचानक से अमेरिका की ecosystem में चला जाएगा तो उसायद वहां बिमार पड़ जाए तो कुछ भी हो सकता है और बहुत सारे ecosystem biomes होते हैं biomes क्या है पूरा का पूरा अर्थ तो इस बात को ध्यान रखना clear हो गई बाते हाँ चलेगा सबा चलेगा चलेगा तो biome क्या है आजाओ अब यही चीज तुम्हें बताऊंगा तो ध्यान देना जर अच्छे से biome की definition यहां लिखी हुई है मैं आजाओ थोड़ा सा आपको मैं थोड़ा उपर हो जाता हूँ सीधा biome बताता हूँ क्या है तो biome constitutes a large regional terrestrial unit delimited by a specific climate zone having major vegetation zone, plant communities and the associated fauna मतलब animals तो अब जड़ा यहां पे समझना अच्छे से कि what is the meaning of biome biome एक छोटा सा area नहीं है यह बहुत बड़ा area जहां पे बहुत सारी communities रहती हो जैसे कि अगर तुम England में चले जाओ तो वहाँ बहुत ठंडी होती है तो ठंडियों वाली एकदम जो पूरा area है ठंडियों वाला जो पूरा ecosystem है उस ecosystem में रहने वाले लोग उस biome के लोग कहलाएंगे अब एक single biome के अंदर बहुत से ecosystem हो सकती है जैसे कि अगर North India में इस वक्त चले जाओ भाया तो इस नहीं ठंडी होती है कि क्या बताओ लेकिन इदर Mumbai में आ जाओ तो ठंडी नहीं है देखो मैं कुछ भी नहीं पहना हूँ कोई कपड़ा नहीं पहना हूँ अब एसी चला के रखा हूँ कोई कपड़ा नहीं पहना है मैंने मैंने एसी चालू रखकर रखा है तो इखो कुछ हाई ने ठंडी नाम की चीज नहीं है लेकिन इदर अभी इसी वक्त मेरा भाई गाओ गया है बोलता है भाईया तीन-तीन स्वेटर पहिना हूँ बहुत लपड़ा है नहांगा नहीं पानी से दुश्मनी हो गई मेरी तीन महिने के लिए तो ये लपड़ा है तो इंडिया के अंदर ही बहुत से ऐसी एकोसिस्टम है तो अब देखो ठंडी वाले मौसम में अलग प्लांट होती है गर्मी के मौसम में अलग प्लांट होती है बच्चो तुमने कभी सुना है कि गर्मी के मौसम में तुम गेहूं की खेती करोगे जीवन में कहीं आज देखो ठंडी का मौसम है तुम सबके पापा फार्मर्स होंगे, तुम सबके पापा इस वक्त वीट की खेती कर रहे होंगे, गेहु की खेती कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इस वक्त चावल नहीं उगा रहे होंगे, पक्का कह रहा हूँ, इस वक्त पक्का गेहु की खेती हो रही होगी, गेहु की खे में अलग-अलग plants, अलग-अलग conditions में, अलग-अलग, पुरा exactly terrestrial unit, जैसे ही पुरा America एक पुरा अलग unit है, वहाँ का बायोम अलग है, तो वैसे ही, तो बहुत से ऐसे ecological grouping of the organism is nothing but ecological hierarchy, इनकी एक hierarchy बनते चली जाती है, और ऐसे बहुत सारे four sequential levels होते हैं, ऐसे बहुत से sequential जो levels हैं, य धीरे-धीरे इनकी complexity बढ़ते जाती है, और छोटे-छोटे organism से population बनते हैं, population से communities, और communities बहुत सारे मिलाके biomes बनाते हैं, individual क्या होता है, individual एक organism है, जो एक basic unit होता है किसी भी ecological hierarchy का, मतब अगर माल लोग कोई एक इनसान ही नहीं होगा, तो population कैसे होगी, नहीं होगा, तो अब organism क्या है, तो organism एक inhabiting geographical area को constitute करते हैं, बहुत से ऐसे individual organisms, एक साथ मिल करके किसी एक geographical area, मतब एक किसी land में रहना शुरू करते हैं, तो उसे हम कहेंगे population, की पूने की population इतनी है, मुंबई की population इतनी है, नागपूर की population इतनी है, तो हर जगे, हर एक area में एक बहुत सी जब individual रहना शुरू कर देते हैं, तो उस area में एक population बन जाता है, वो सारे लोगों को एक साथ हम population कहते हैं, जैसे पूरे अर्थ की population 8 billion समझा तो इस अर्थ में मून की population कुछ है नहीं क्योंकि वहाँ एक भी इंसान नहीं है ठीक है तो ऐसे बहुत से several population होते हैं वो different different species के भी हो सकते हैं अब जैसे मुंबई में एक भी शेर नहीं है तो वैसे ही बात हो गई न तो पूने में शेर होगा तो उधर शेर रहेगा लोनावला में शेर रहेगा उधर शेर रहेगा तो अलग अलग species के अलग-अलग individual organisms अलग-अलग area में रहते हैं और कितने सारे हैं वहाँ पर जैसे कि आप मुंबई में कितनी population है इंसानों कि कितने इंसान मुंबई में रहते हैं, कितने कवा मुंबई में रहते हैं, कितने गधे मुंबई में रहते हैं, कितने चुहे मुंबई में रहते हैं, तो ये सारे के सारे उनकी अलग-अलग इस्पेसी हो गई, चुहों की इस्पेसी इस पर्टिकुलर मुंबई वा अंदर community है, इंसानों की वैसे घरों में community है, पेड़ पौधे जंगलों में उनकी community है, संजय गांधी नेशनल पार्क मुंबही में ही है, तो वहाँ पेडों की community है, तो हर एक different, मैं मतलब मैं सही चीज सिखा रहा हूँ, हर एक अलग-अलग organisms की अपनी population होती है, और वो सारी population म के community बनाती है, समझ गया अच्छे से, बाकी तो तुम्हें biomes का मतलब मालूम ही है, तो चलो फिर बच्चों, अब आ जाते हैं अपनी textbook में, और textbook के तुरू अब हम चीजों की पढ़ाई करना शुरू करेंगे, ठीक है, तो मैं कर देता हूँ इसको गायब, और ये हमारे साम हमने तुमारी textbook आ गई, ठीक है, तुमारे सामने textbook दिख रही सब बच्चों को, क्या आप सभी लोगों को textbook दिखाई दे रही है, बहुत सुन्दर, तो इस textbook को हम ऐसे zoom भी कर सकते हैं, इसको छोटा भी कर सकते हैं, इसके उपर लिख भी सकते हैं, क्योंकि अब mobile, अब laptop से न अलग ही देगी न, तो इसके अलग-अलग feature है, अपने पास, चलिए, तो अब शुरुआत करते हैं फिर, ठीक है, आज के session को, देखो ये पूरा setup मैंने gaming के लिए किया था बच्चों, लेकिन अब ये setup का कमाल भी पढ़ाई के लिए इस्तमाल हो रहा है, समझ रहा हूं, ठी seriously कह रहा हूं, ठीक है, तो ये सारी चीज़े होती हैं भाई, चलो, तो अब शुरू किया जाए, तो fauna मतलब क्या होता है, एक लड़की बार पर पूछ रही है, fauna, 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 मैं लिख के दिखाता हूं, चलो, देखो, तो fauna का मतलब पूछ रही है, तो fauna का मतलब होता है कि बहुत सारे एनिमल का एक ग्रूप, उस पूरे एरिया को fauna कहती है, fauna मतलब होता है, बहुत सारे प्लांट्स का ग्रूप, चलो, अब शुरुवात करती हैं, तो अब चलो, हम शुरू करेंगे, और ये बहुत ही चिंदी और बहुत ही आसान चैप्टर है, लेक्चर को फ एक मिनट, एक तरफ दिखलाए, कभी कभी आचल में छुप जाए, ऐ हाई, तर देख तुझको मुझको ये चैन होता है, देखो यहाँ पे, चलो, तो पेज नमबर 293, अब सब लोग ध्यान देना, तो सबसे पहले देखो यहाँ पे बायोम्स क्या है, बायोम्स देखो यह पे क्या लिखा हुआ है, तो जड़ा ध्यान पे चीजों को समस्ते चलना, एक मिनट भाई, यह छोटा कईसी हो गया, ओके, तो बायोम्स क्या होता है, चलो अब चीजों को ध्यान देते हैं, इसको मैं यह कर पा रहा हूँ ना, चलो, मैं इसको हाईलाइट कर पा रहा हूँ ध्यान देना अच्छे से, प्लीज लिशन देन, लिशन केरफूली, तो बायोम एक्जैक्ली क्या चीज़ है, बायोम कंस्टिट्यूट अ लार्ज रीजिनल टर्रेस्ट्रियल यूनिट, दी लिमिटेड बाई, आइ स्पेसिफिक क्लाइमेट जोन, हेविंग अ मेजर वेज लिशन जोन, लाइक प्लान्ट कम्यूनिटीज, एंड एसोसियेटिड फॉना, मतलब कि एक ऐसा बहुत सारा टरेस्ट्रियल एरिया, टरेस्ट्रियल मतलब होता है लैंड, तो एक ऐसा टरेस्ट्रियल एरिया, जहां पर ध्यान देना, सभी लोग मैं लाइन टू लाइन सब जनिरल नॉलेच के हैं, ध्यान दो, बस सुन वे ध्यान दो, और अपने बाजो में टेक्स्ट बॉक ओपन कर लो, बस, मुबाइल बाजो में रखने का, टेक्स्ट बॉक ओपन करने का, और लाइव लेक्चर में ही इन तीनों चैप्टर को खतम कर दो, ज्यादा दिमाख अब नहीं करेगा, comment box में ज्यादा धर्म बिर्म मत बताओ, पढ़ाई में ज्यान दो, क्योंकि रोटी तभी मिलेगी जब ग्यान होगा, समझ रहा है, भगवान भी यहीं कहते हैं, कि किसी भी धर्म के रहे, कि बेटा तू कर्म करेगा, तभी तेरी भूख मिटेगी, तेरे को रोटी, चावल, दाल तभी मिलेगा खाने को, भूख तभी, खाना तभी मिलेगा, जब तू खुद काम करके कमाएगा और खाएगा, तुझे मैं देने नहीं आने वाला हूँ, ना ही कोई और देगा, तू काम करेगा, तेरी मदद जरूर करूँगा, तो यहाँ पे ना किस धर्म की बाते करो, और ना ही किसी और चीज की पढ़ाई करो, यहाँ मैं तुम्हारे फ्यूचर और करियर बनाने आया हूँ, ना कि यहाँ दुनियादारी की पॉलिटिक्स करने, ठीक है, चलो, अब ध्यान दो, तो एसोसियेटेड ध्यान देने, तो बायोम क्या है, समझ चीजों को अच्छे से, जो कि मैंने आपको बता दिया, clear हो गई बाते हैं, चलिए, अब हम बात करेंगे एक नए टॉपिक की, organism and environment around us, हमारे आजुबाजु जो organism है, और हमारे आजुबाजु जो environment है, यह सारी चीजें बहुत ज़दा important है, let's begin with the topic, तो चलो, समझते हैं कि क क्या चीजें होती है, तो सबसे पहले हम यह जानेंगे, कि भाया यह ecology क्या होती है, what is the meaning of this ecology, यह ecology exactly है क्या चीज, ठीक है, तो ज़रा ध्यान देना अच्छे से, ecology मतलब, eco मतलब environment, logi मतलब study, मतलब environment की study, तो ecology at the level of organism is basically the study of animals or a plants, physiology, which help us to understand how the organisms are adopted to their environment, तो exactly ecology क्या है, बताओ, ecology यह चीज है, कि जो भी environment है, और उस environment में रहने वाले flora and fauna, यानि कि animal और plant, किस तरीके से उन्होंने खुद को adopt कर लिया, जैसे कि मालू मैं मुंबई में रहता हूँ, तो मैं मुंबई के climate को कैसे adopt कर लिया, संजे गांधी नेशनल पार्क में पाए यहां पर कुछ important चीजे दी गई है, यहां पर जब तुम देखोगे, तो बहुत से अलग-अलग areas में, बहुत से precipitation, rain falling का system बताया गया है, यह diagrams में ज्यादा चीजे कुछ है नहीं, बस यह बताया है, कि कौन से कौन से type के forest, कौन से कौन से area में कितने level तक पाए जाती है, तो forest जहां पर बहुत जदा इदम गर्मी हो, इस type के jungles, tropical forest नॉर्मल वाले, grassland छोटी-छोटी जो पहाडी area में ने कि छोटी-टो गहां से होती, यहां तुम काश्मेर में जाते हो, desert वा जहां तो कुछ हाई ने, desert तो सब समझते हैं, तो जिस तरीके से temperature बढ़ते जाता है, उस जोटा सा particular land का area, जो एक पूरा area है, मिटी का तुकडा, जैसे कि coniferous forest कितने मिटी के area में है, तो वे एक biome हो गया, temperate forest, जैसे कि अब देखो ना, desert में पाए जाने वाले जो plant हैं, जैसे कि for example के लिए वो होता है ना, जो काटे दार, काटे रहते हैं, उसको क्या बोलते हैं, उसको काटा रहता है उस plant में, तो उनका भी एक अलग biome है, एक सिर्फ desert में होते, ऐसा तो है नहीं कि गोवा में पाए जाएगा, गोवा में तो वो रेगिस्तान का जो cactus है, उसको गोवा में तो नहीं उगा सकते हो, South India में तो नहीं उगा सकते हैं, वो इस बात को ध्यान द बच्चो अगर तुमको मैं अचानक से हिमालए में भेज़ दूं, तुम दो दिन में ही मर जाओग ठंडी के चक्र में हिमाले जैसे ठंडी में रात नहीं गुजारी है, समझ रहे, and this is the reason कि अब तुमारी habit नहीं है तुम उस climate में अगर अचानक फिजाओगे तुम्हारा बिमार पढ़ना पक्का है 100% तुम बिमार पढ़ जाओगे इस चीज को ध्यान रखना तो इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं You have studied in earlier classes about the rotation of earth around the sun हाँ हाँ पता है ये तो बच्पन से यही पढ़ते हा रहे science के बच्चे हो कि हमको यहाँ biology में नवी का ग्यान सिखा रहे है ठीक है तो अर्थ भाया sun के around घूमते हैं या हमको भी पता है and the tilt of its axis cause seasons हाँ ये बात नहीं पता थी seasons क्यों आते हैं क्योंकि जो हमारा अर्थ है वो अपने axis में भी tilt होता है सिर्फ अर्थ के sun के around ही नहीं घूमता वो अपने axis में भी क्या होता है tilted रहता है Sophie कहता है hello भाई तुम comments पढ़ते हो क्या reply करो पढ़ता हूँ लेकिन reply नहीं करूँगा क्योंकि पढ़ाने आया हूँ reply करने नहीं पढ़ना है तो ठीक है वरना जैश्री डाम ठीक है जहान दो आंगे बढ़ते हैं तो चलो आंगे बढ़े तो it's axis causes seasons समझ गया seasons कैसे आते हैं मतलब अलग-अलग जैसे कि अब अर्थ घूमते रहता है तो फिर अलग-अलग situation में जो वायू होती है एयर होता है वो घूमता है वायू मंडल पूरा वहाँ दुनिया बर का environmental seasons होते हैं ठंडी गर्मी बारिस का मौसम इस तरीके से आते रहता है ठीक हाँ exactly जुका हुआ मतलब हलका सा just चीज़े जुकी हुई होती है जिस चक्कर से seasons बढ़ते रहते हैं आगे पीछे तीन seasons होते हैं वैसे भी हर country में तीन ही season होते हैं एक वसंत रितू भी है जो कुछ महीनों के लिए होती है ठीक है basically तीन seasons ही माने चाते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं कुछ-कुछ countries है जहां पे सिर्फ एक ही season रहती है जो ठंडी है चोब इस घंटे बरफ गिरती है ना आते नहीं मान के लोग इसलिए गोरे रहते हैं चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं इस seasons with the annual variation in precipitation in the form of rain and snow gives rise to formation of major biomes of the earth like desert, rainforest, grassland, tundra and all तो यहां पे जो चीज़े आपको दिख रहे हैं season के वज़े से अब Antarctica जो area है तो इस Antarctica वाले area में अगर तुम चले जाओगे तो वहां पे पाया गया है कुछ अभी वहां पर भी human beings रहते हैं आज के time पे ऐसा नहीं कि वहां पर पूरा खाली है वहां पर भी कुछ अलग-अलग type के मतब human beings वहां पे रहते हैं minus 50 degree Celsius तक भी जाता है और उतने dangerous temperature में कैसे कोई जिंदा रह सकता है वहां पर रहते हैं और जिंदा भी है तो वहां का एक अलगी situation हो गई वहां तो प्लांट भी अलग है वहां तो oxygen मिलना बहुत मुश्किल है पानी में का oxygen चाट के मरोगे क्या तो desert अलग area या सहारा के रेगिस्तान आफ्रीका में चले जाओ भाई लेवाट लग जाएगी वहां तो तुमको ना तो पेड़ पौधा ना पानी ना कुछ नहीं मिलेगा तो यह लफटा है तो यह सारी चीज़ें आपको थोड़ी ध्यान रखनी है बात करते हैं regional and local variations की थोड़ा रे लोकल एरियास में तो within each byấm leads to the formation of varieties of habitats यह चलो अब इसकी बात करेंगे different different habitats में different different biomes के अंदर different habitats हो सकते हैं तो मैं बात करते हैं हमारा जो भालू होता है beer तो उस भालू की बात करते हैं तो मैं पता होगा यार जो भालू होता है बालू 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 इन में से बहुत से बालू यहां होंगे भी नहीं क्या यहां पर कितने लोग बालू है एक दम मोटा काला कभी नहीं नहाने वाला और एक दम धंमक धंमक चलने वाला कितने बालू हमारी क्लास में अभी आए है जालो ठीक है तो ऐसे बहुत से भालू है तो देखो क्या होता है न कि हिमालिया में जो भालू है उसका दूसरा रूप है पांडा उसके तुम केते हो च्छा पांडा पांडा जो बोलते हो न जब असली में आ जायेगा न सामने क्यूट पांडा सारे अनिमल लवर की वाट लग के भाग जाओगे किनारे कोपचे में ठीक है तो वो जो होते हैं जितने भी भी हर्स हैं तो वहां की situation की हिसाब से उनका environment के हिसाब से वह वाइट हो गए हैं लेकिन वही भालू जो मुंबई के यहां पर बाग में पार्क में बांध के रखे गए हैं चुडिया घर में तो वह एकदम काले दिखते तो ऐसे जो भालू यह environment habitat changes के वज़े से हैं अब अपने इस एरिया अपने मुंबई वाले भालू को तुम अचानक फिल जाके हमालाय मे छोड़ दोगे तो वहां जाके मर जाएगा हो और वहां के पांडा इसको मार के खा लेंगे बोलेंगे कौन से टाइप का जानवर यह यह तो हमारी प्रजाती नहीं दिखते है ठीक है तो ऐसा होगा जैसे कि तुम्हारे गाउं में अचानक से कोई अमेरिका ना जाए तो त 50 स्टैंडर्ड तक मैं गाउं में पढ़ा हूं तो हमारे गाउं में एक फॉरेन का बंदा आया अब हमें उस टाइम पर हम इतना पढ़े लिखे नहीं थे ना तो मुझे यह नहीं पता कि वह कौन से कंट्री से है बट गोरा चिट्टा एकदम ऐसा आया था हमारे गाउं में खुद और हम सब करीबन 15 से 20 लड़के सब उसके पीछे वह कहीं भी जाएगा और हम उसके पीछे भागने का उसके बाल गोर्डन थे और यह कौन है यह बालों में मेहंदी लगाया है ठीक है ऐसा बोलते थे कितना जादा पाउडर लगा लिया है हाथों में भी पाउडर ल होती नहीं है यह foreigners की skin अच्छी नहीं होती है इनके black black spot होते हैं पुरे skin में black spots होते हैं पुरे skin में black spot होते हैं यह बाहर make-up करते तब अच्छा दिखते नाइन्फ और टेंथ में मुझे समझा है रे राम रे मेरे गाओं में फॉरेडर आया था और हम उसके पीछे पढ़ गये थे वो टेंशन में आगया थे वो हमारे चाचा लोग को बताने लग गया कि भाई पहले यह बच्चे हमारे पीछे क्यों पढ़े मेरे चाचा मेरे लाम बनाया था तु तेरे बाप ने इतना मारूंगा साथे जीवन में आएगा नहीं कभी इदर हम गाओं की गाओं की लोग अब ऐसे ही रहते ने यार उनको बदला लेने आता है बोलेंगे ज्यादा करेंगा पेड़ में बांद के मारूंगा सारा बदला विलियम्स लोग का जोर्ज वॉसिंग्टन सबका यहीं बदला ले लोगा यहाद रगना जनरल डायल गोरी चरवा दिया था डायर का बेटा है तो और मार खाएगा मैं टेंशन भाई चलो ठीक है कोई ना तो नहीं समझ पाते हैं हम लोग तो डिफरेंट डिफरेंट हैबिटाट में डिफरें क्या लिखा है तुम बच्चो समझा यह लाइन जो यहाँ पी इतनी लिखी हुई है वो यह कह रहा है कि दुनिया की सबसे डेंजर से डेंजर सिचुएशन में भी लिविंग और्गिनिजम्स अपने आपको कैसे तो रख लेते हैं जैसे कि राजिस्थान के मरुस्थल में म ऐसे लोग रह लेते हैं समझ रहा ऐसे लोग वहां रहते हैं और अपने जीवन को चलाते हैं ऐसे हैबिटाट में उन्होंने खुद को अड़ाप्ट कर लिया है ध्यान रखना तो आगे बढ़ते हैं अभी यहाँ पी चीज़े थोड़ा समझते हैं here we must remember that it is not only the physicochemicals a biotic component that make up the habitat of an organisms but the habitat also includes biotic component like plants, pathogens, parasites and predators of the organisms तो कहने का मतलब यह होता है अब page number 294 में आ जाओ सब बच्चे ठीक है page number 294 में आ जाओ ठीक है ध्यान देना तो कहने का मतलब यह है कि पूरे के पूरे habitat में बच्चों सिर्फ ऐसा नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ जिंदा organisms ही रहते हैं या मरे हुई organisms जैसे कि पत्थर है, stone है और leaves है या कुछ और चीज़ी है, water है तिर्फ इन्हें से biomes नहीं बनता या habitat नहीं बनता living organism जैसे virus, bacteria यानि कि parasites, pathogens फिर उसके बाद predators जो एक दूसरे को मार के खा लेते हैं जैसे कि लॉयन है तो जो शेर होता है वो दूसरे छोटे कमजोर जानवर को खा लेता है एक शेर कभी दूसरे शेर को खा पाता है इतना चिलाते हो शेर जंगल का राजा है वो शेर की भी फट जाती है और हम इनसानों से तो शेर की भी फटती है ये एक गोली मारेंगे आर पार हो जाएगी मर जाएगा वही ठीक है इनसानों से कोई नहीं जिद सकता एक के 47 बस हा आजा भी कोई नहीं है ठीक है तो सब टाइम टाइम का बात है हाँ पैरा साइट का मतलब क्या है पैरा साइट मतलब जो दूसरों की उपर डिपेंडेंट होती है फॉर दियर लाइफ जैसे कि मच्छर मच्छर अगर हमारा खून ना पिए तो मच्छर कभी जिन्दा नहीं रह पाएंगे तो यह सारी की सारी चीजे होती है ध्यान रखना अच्छे से अलग अलग तरीके के हैबिटाट में रिप्रड़क्शन होता है और इससे अलग अलग रिप्रड़क्शन से लोग आंगे बढ़ते हैं उनकी पैदावार होती है चलो कुछ इंपोर्टेंट टर्मिन एत्लोजी पढ़ लेती हैं यार ठीके चलो ध्यान देना सबी लोग तो सबसे पढ़ेंगे इत्लोजी के बारे में what is ethology the term was coined by हिला रहे हिलेयर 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 हिलेयरlic goyim Saadis greatly pronunciation हिलेयर वहाए हिलेयर babe hi okay again repeat with me hill air okay in 1854 but was popularized by WM वीलर, ठीक है, समझा अच्छे से, दट्दम डिनोर्ट स्पीक्स for the study of behavior of animals, क्या बात है, इंसानों का behavior नहीं समझा है, animal का behavior, in relation to their environment, तो देखो ये चीज जो exactly समझने की बात है, चलो आजो तुम्हें समझाता हूँ, optimize का मतलब होता है, चैतू, कि किसी को तुम ज्यादा उसे revolution कर दो, मतलब कि उसको एकदम थोड़ा सा different तरीके से उसको start दे दो, initial thrust दे दो, ठीक है, चलो बात करते हैं, behavior of animals उनके environment के हिसाब से, अब देखो बच्चो, जैसे कि ये बाहर की विदेशी लोग, 2400 घंटे coat pant क्यू पहनते हैं, नहीं पहनेंगे, तो जो ये हिलेयर जी बता 24 घंटे coat, pant, shirt, topi पहनते हैं, हम Indian लोग इनका copy करके, शादी में coat pant पहनने लग गए, हम ये भूल गए, कि ये बिदेशी लोग जान मुझ के पहनते हैं, नहीं पहनेंगे, मर जाएंगे, लेकिन हम Indian लोग, उनका copy करके, उनको लगता है, ये style हम लोग शादी में पहनने professional dress बना लिए, तुमारे प्रशान भाया ने भी बनवाया है अभी, शादी के लिए नहीं, एक दो फोटो है, मेरी देखा रहेगा, वो मेरे को जमता ही नहीं है, पहनने में आधे घंटे लगते हैं, हम लहाट, एक T-shirt डाल दिया, कुरता पहिन के, एक बार में निकल जाओ, गाओं फिर के आओ दुनिया बर में, इतने ज्यादा कौन पहिनता है, सच में यहीं reality है बच्चों, तो behavior of animals, with the help of their environment, अब Americans जो होते हैं, और Australia के लोग जो होते हैं, सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में जो height है, वो Australia के लोगों की है, फिर Africa के लोगों की है, फिर Americans की, फिर Indians इंडियांस की, इंडियांस की average height 5.7 या 5.8 है, male की height, female की height, average 5.1 या 4.7 के range में होती है, ठीक है, लेकिन Australians बहुत जदा height होते हैं, क्योंकि उनके environment के हिसाब से, उनकी जो genetic makeup है, वो different हो चुका है, तो behavior of animals है, कोई भी अगर animal है, या जिसे शेर, चीता, भालू जो भी होगे, इनका अलगी भी है, जर्मनी का कुत्ता अलगी कुत्ता होता है, अब उसको अच्छा मत समझो, हमारे इंडियां के गल्ली कुत्ते को खाना नहीं मिलता, इसलिए वह इसा सुकड़ा दिखता है, तुमारे area में आए को तुम भी मार के भगा देते हो, और जर्मनी के लोग उ आज भी डंडा मार के भगा देते हैं, तो अब क्या किया जाए भाई, ठीक है, तो एथोलोजी का मतलब अगर एक्जाम में है तो बता दे न, it is the study of animals according to their environment, बात करते हैं, एकोलोजी क्या है, तो दिटम वाज इंडिदूस्ट बाइधी है, तो दिटम वाज तो प्लांट, इंवारन्मेंट और इकोसिस्टम को जो रिलेशन्शिप है, ये सारे चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, बायोनॉमिक्स का मतलब क्या है, लैंकेस्टर कहते हैं, कि this term is totally related to the study of relation between organism to their environment, अब जैसे कि मैं मुंबई में, ये कौन है शुभम, ये शुभम देख ये शुभम है, जो ये फिंगर दिखा रहा है, तुम लोग समझ रहे हो, रोको मैं कुछ बताता हूँ, इसकी एक सिक्रेट बात बताता हूँ, कोई नहीं जानता रहेगा, कसम से कह रहा हूँ, जो फिंगर दिखा के बोल रहो ना भाया, इंपोर्टेंट दो, तो क्या हुआ, कल ये डॉक्टर के पास गया, क्यूँ, इसके कहीं तो एक मच्छर घुस गया था, बहुत अंदर तक घुस गया था ना, तो डॉक्टर कहता है, मेरे पास ऐसा कोई डिवाइस नहीं बेटा, कि जो तेरा ये मच्छर वहां से निकाल सकूँ, तो शुभम को कहता है, क जो फिंगर ये दिखा रहा है, वो फिंगर का इस्तेमाल किया, जब उस फिंगर का इस्तेमाल किया, तो मच्छर मिल गया, तो मच्छर को खीच के बाहर लेके आया, लेकिन उस फिंगर में क्या हो गया, बहुत लफड़ा हो गया, मतलब गंदगी लग गई, ये है, वो है, तो आप खाना नहीं खा सकता, तो वो फिंगर इतनी ज्यादा टाइट हो गई, कि अब आइसा ही करके घूम रहा है जैफा दिखा रहा है, तो कहीं भी जाता है, तो जै घंटा बाबा की, वही लेके चल रहा है, तो हमारा नेता कैसा हो, शुभम के जैसा हो, ठीक है, ऐसी आला इसकी हो चुकी है, तो मैं वही कह रहा हूँ कि बेटा थोड़ा समल के आया करो, क्योंकि यहां 40-50 साल की टीचर नहीं बैठे हैं, तुम्हारे ये एज की टीचर है, ज्यादा सान पट्टी दिखाओगे, तो धो दिये जाओगे, ऐसे धो दिये जाओगे, कि अगर ये में यही वीडियो चलेगा, फिर वो क्रॉप करके और हर फोन में तुम्हारी क्लास का हर लड़का यही वीडियो सुनेगा, कि शुभम की लाल हो गई, तुम तो कुछ करी नहीं पाओगे वहां से, और करोगी तो क्या ही करोगे, आ जाओ, मिल लो, ठीक है, तो ये सारी में आओगे, तो देखो, कॉमेंट बॉक्स में गाइड्लाइन्स आती है, पढ़ाई कि नहीं पढ़ाईड्लाइन्स, समझा कि नहीं, परसन को तुम्हें नहीं टार्गेट करना है, टार्गेट दी आर्गुमेंट्स, समझा मैंने लिख भी रखा है, ओवनली फोकस अन्द topics doubts वही पूछो चैट में वही लिखो जो doubts हो यह सब लिख रखा है कि नहीं लिख रखा है लेकिन नहीं तुमको तो यह बताना है कि भाया important question दो अईसा important मिलता है यह important चाहिए reproduction नहीं मतलब क्या गुंडा वनोगी आज आगे पटते हैं तो environmental biology modern ecology की बात करते हैं चलो यहां देखो अच्छे से तो चलो बात करते हैं तो चलो बात करते हैं the term was introduced in 20th century by Clark and Adam giving emphasis on the function or physiological interrelationship between the organism and their surroundings मतलब वही है कि organisms और surrounding की बीच का interrelationship वही है for example के लिए जैसे तुम oxygen छोड़ते हो oxygen लेते हो carbon dioxide छोड़ते हो तो सामने वाला plant उसको consume करता है देन वो oxygen छोड़ता है तुम लेते हो this is the interrelation between you and plants biosphere क्या है पूरा का पूरा दुनिया का ecosystem सब biosphere के अंदर आता है तो इस चीज को थोड़ा ध्यान देना अच्छे से चलो अब बच्चों most important topic बात करते हैं जो एक्जाम में 100% यहां से question 3 marks के लिए बनेगा और very very important question है यह habitat and niche यह क्या होता है चलो इसके बारे में समझते हैं बहुत ही important question है यह समझा कि ने समझा क्या बोल रहा हूँ आब यहां पर बहुत ज़्यादा important है habitat क्या है एक्जाम में हमेशा पूछता है please ध्यान देना करो टिकमा कर लिया करो टिकमा क्रवाता हूँ ठीक है चलो ध्यान देना perfectly shittis हाम कर habitat क्या है ध्यान देना च्छे से habitat ऊएक ऐसा place होता है जहां पर ध्यान देना जहां पर or the set of environmental conditions around the organisms to which it must adopt to survive and prosper for example के लिए एक example देता हूँ तुमको अच्छा सा एक बार की बात है तुमने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि जो Aryans थे Aryans, Arya सामराज हुआ करता था बहुत साल पहले समझा की ने समझा Arya सामराज, रुख जाओ यार नीश का मतलब बताऊंगा पहले हैबिटाट तो समझो Arya सामराज क्या था Aryans जो हुआ कर दे थे अपने इंडिया में माइग्रेट होके यहां आए थे जैसे अभी बीच में अफगानिस्तानी लोग भी अपने इंडिया में इंट्री मार गए दूसरे देश के लोग मार के भगा देते हैं मोहन जो दाड़ो मुवी तुमने देखी होगी हर अपन संस्कृती हर अपन कल्चर में तुमने देखा होगा दूसरी कंट्री के लोग हमारे इंडिया में आके रहने लगते थे क्योंकि हमारे इंडियन सब को accept कर लेती हैं इसलिए तो मतलब habitat मतलब क्या एक ऐसा प्लेस एक ऐसी जगह जहां पे लोग रहने के लिए fit हो जाएं मतलब वहां पे वो easily रह सकते हैं अपना population बढ़ा सकते हैं reproduction कर सकते हैं और खुद की जिंदगी बना सकते हैं जहां पर से रहन से उन्हें कोई problem नहीं होगी उसे habitat कहते हैं जैसे हमारा इंडिया हमारे लिए हमारे भारत देश का कोई भी राज हमारे लिए used to है मतलब वहां पे हम रह सकते हैं यह महारास्टा किसी का नहीं है ना ही मद्ध प्रदेश किसी का है ना ही कोई भी भारत देश का state किसी का है हम सब का है, हम किसी भी राज में जाके रह सकते हैं, ये हमारा अधिकार है और हमें वहाँ से कोई नहीं भगा सकता और हम वहाँ पे जमीन खरीच सकते हैं, हम वहाँ घर बना सकते हैं, वहाँ के इन्वारन्मेंट के हिसाब से हम जी सकते हैं लेकिन अचानक सी अगर किसी South Indian इंसान को हिमाले में भेज दोगे तो Indian culture के हिसाब से रह तो सकता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ जिंदा भी रह पाएगा क्योंकि हिमाले में इतनी ठंडी होती है कि लटक के गिर जाएगा तो the meaning is that कि सबसे important चीज ये होती है कि तुम कहीं भी जाओ किसी भी country में जाओ the most important thing is that कि उस country में उस place में तुम यूज़ टू हो तुमारी population बढ़ सकती है तुम वहाँ पे रह सकते हो बीना किसी problem के तो habitat क्या है समझा जहाँ पे तुम रहने के लिए यूज़ टू हो जहाँ पे तुम रह सकते हो तुमारी generation रह सकती हो जिस environment में रहने पे तुम्हे कोई problem ना हो ध्यान देना जहाँ पे तुम्हें डाइट, shelter बहुत सारी चीज़े तुम्हें मिले तुम आगे बात करते हैं, habitat defines the physical space of an organism with the other living or non-living factors while niche describes how that organism is linked with its physical and biological environment कितना चिंदी चीज है न, देखो, niche क्या है, वो एक particular area जैसे कि तुमको थोड़ा सा business area से एक niche का example देता हूँ जैसे कि देखो समझना, देखो यार, when I was in 12th standard, तो मैं niche को क्या पड़ता था जानते हो, नीचे my ma'am was like, what you are reading, बोलती है मेडम, भाई ये क्या है, नीचे, मैं बोलता है, हाँ मैं नीचे, बोलती है, नीचे क्या है, नीचे क्या है, नीचे कुछ नहीं है बोलती है, नीचे बोलती है, मैं बोलती है, नीचे बोलती है, नीचे बोलती है, नीचे बोलती है, पीछे से मेरा एक दोस्तर रुपिश, बोलती है, नीचे बोलती है, नीचे बोलती है, क्या बोल रहा है, मैं मैं बोलती है, समोसे का बिजनिस, मैं हमारी क्लास के नीचे सम उसे बीगते थे, तो यह exactly है, ऐसा ही था, तो नीश क्या है exactly, किसी भी particular area, जहाँ पर तुम relate कर सकते हो, वो नीश है, और habitat क्या है, जहाँ पर तुम रह सकते हो, वहाँ पर बहुत से नीश हो सकते हैं, जिसे कि तुम अगर मालो मुंबई में रहते हो, तुम मुंबई में transport, hospitality, फिर hotel management, फिर उसके बाद और भी बहुत सारी चीजे हैं, जिस सारे field को तुम explore कर सकते हो, तो that each and every field is the niche, and इन सारे niches को combination एक city है, एक habitat है, जिस habitat पे तुम रहते हो, समझा अच्छे से में का कहना हो, ध्यान रखना इस चीज को, तो एक proper examples के साथ, यहाँ पर differentiate किया गया है, च other factors and prosper, पहले मुझे prosper का मतलब भी नहीं पता था, फिर जब भी दिवाली आती, तो सब ऐसे wish करते, happy दिवाली, may God, Goddess, Lakshmi, prosper your life, तब समझा, अच्छा, prosper का मतलब क्या है, तब समझा, समरुद्धी, समरुद्धी तो मेरे area में नहीं रेती है, अच्छा, समरुद्धी मतलब अनन्द, कुछ ऐसा अनभूती, एक भावना नहीं भावना भी नहीं रेती है, समझ रेती है, मतलब में क्या कहना चाह रहा हूं, समरुद्धी भावना, धन लक्षमी, करे तो करे, क्या वाई, कैसे समझाए, बचाओ बचलब भगवन, तो यह, हैबिटाट ऐसा area है, जहां खुशी, happiness, हाँ मतलब खुशी, खुशी भी लड़की ही होती है, अपेक्षाएं नहीं कर सकते इससे, कितनी लड़किया हैं, लड़कियों की शक्ती बड़ी धमाकिदार है, उन्हां मैं ऐसी अपेक्षा करते हैं, कि हम मालक्षमी की पूझा करेंगे, जिससे हमें खुशिया सम्रुद्धी मिले पूजा करेंगे तो खुशी और सम्रुद्धी की प्राप्ती होगी प्राप्ती भी होगी आरे यार प्राप्ती भी लड़की गई नामे हमें हमें लक्षमी की पूजा करना आती प्रिय है पूजा आरती अपेक्षा क्या चैप्टर यार ये तो habitat समझा ना तो habitat is an area where a species lives in an interaction with the factor and prosper समझा ना क्या गरो ध्यान देगो निश क्या होता है इट इट अ निश is a concept of how an organism lives or survives in the environmental condition निश क्या होता है कि habitat क्या है जहां पे हर इंसान रह सकता है खुद को सुक सम्रुद बना सकता है खुद की population generate कर सकता है खुद को अच्छा बना सकता है ठीक है वो एक area जहां पे उसको कोई problem नहीं है ना ऐसा जैसे कि अचानक तुमको हिमाले में डाल देंगे तुम जाओगे ठंडी से ठीक है लेकिन मुंबई में तुम रहते हो जिस भी गाउं में तुम पैदा हुए वहां के लिए तुम used to हो चुके हो तो वह habitat तुमारे लिए बना हुआ है पन नीश क्या है तो एक ऐसा कोई भी चीज एक ऐसा एरिया जिसके वज़े से तुम जिन्दगी चला सकते हो अपनी एक जिन्दगी चला सकते हो तो वह चीज डिपेंड करती है इस बात को ध्यान देना तो वह नीश है जो नीश है वह बहुत से component contain नहीं करता जैसे की मैंने बता है न मुंबई में ट्रांसपोर्ट सिस्टम एक है habitat consists of numerous niches ध्यान देना तो एक habitat में बहुत से niches हो सकती है effect of temperature rainfall and other biotic factors हमारे habitat का example है flow of energy from one organism to the other ये हमारे ecosystem और niche की बात है niche जो support करता है single species को habitat numerous species को support करता है for example कि हमारे ही मुंबई में अगर हम बात करें तो किसी तलाव में अगर जाओगे लेक में तो वहाँ पर मचलियां रहती है लेकिन तो वो एक niche हो गया न लेकिन एक ही niche में बहुत से organism रह सकते हैं क्या तुम बोलो प्रशान भाई आप पानी में रहो तो मैं तो नहीं रह सकता भाई शुभम रह सकता है उसकी बात अलग है तो शुभम को तुम पानी में डालता हो दस साल भी जिंदा रहागा क्योंकि मचली का दूसरा रूप वही तो है मचली जलकी रानी है समझा तो मैं तो नहीं रह सकता तो भाई मचलियां जो हैं उनका एक अलग niche है लेकिन जो लेकिन इन सबका अपना अपना एक अलग अलग niche है कि नहीं है समझा ना हम किसी के niche में नहीं रह सकते हम मचलीयों को निकाल के खालोगे बात अलग है लेकिन उनके area में तुम नहीं रह सकते वह तुम्हारे area में नहीं रह सकते तो ऐसा something कुछ ठीक ध्यान देना तो habitat is a physical place ध organism को खा लोगे, तो उसके energy तुम्हारे पास आएगी, for example, अगर तुम मुर्गियों को खा लेते हो, तो उसके energy तुम्हारे पास आएगी, तो niche is just a flow of energy, totally, biological तरीके से बता रहा हूँ, ध्यान देना, तो niche एक specific to specific होता है, और habitat सभी के लिए specific है, किसी के लिए perfect नहीं होता, सब को है, मतब habitat बड़ा दिल है, जिसमें जितने भी आरती, पूजा, अपेक्षा, लक्ष्मी सब समाज आती है, और niche क्या है, वो सिर्फ एक ही के साथ applied है, या तो लक्ष्मी, या तो अपेक्षा, या तो पूजा, या तो आरती, या तो आरम भी, या भक्ती, या प्रिया, जो भी रहेगी, एक ही रहेगी, ठीक है, समझ गया ना, क्या कहा है, ध्यान देना, तो चीजें important है, समझ के रखो, ये difference याद रख लो, बाकी सब आपको समझ जाएगा, तो, अब क्या बोलती, पबलीक, अब चलते हैं, एक घंटे हो गए हैं, तो आज के इस chapter को, यहीं समझ किया जाए, कल शुरू करेंगे, page number 294 से, और कल, I think, आधे फे जादा chapter खतम कर देंगे, यह बहुत ही चिंदी chapter है, पहले दिन तो मज़ा आना चाहिए न, main चीज तो दूसरे दिन से होगी, ध्यान देनाच्चे से, ठीक है, चलो, तो चीजों को समस्ते चलो बस, और कोई बात important हो, तो पूछ लो, कोई doubt रहेगा, तो पूछ लो, देखो, यह chapter ऐसा है न, हर teacher के पढ़ाने का तरीका अलग हो सकता है, हर एक teacher के पढ़ाने का तरीका इसमें अलग हो सकता है, ध्यान देनाच्चे से, हर एक teacher के पढ़ाने का तरीका अलग हो सकता है, सभी का explanation अलग हो सकता है, meaning same रहेगा, जिसे तुम कुछ और चीजे बता सकते हो कोई और टीचर जैसे कि मालो पूरा का पूरा जो पर्टिकुलर एरिया है और उस एरिया के अंदर छोटे छोटे flow of energies वो नीश है समझा तो ऐसे भी कोई टीचर बता सकता है तो हर एक टीचर के बताने का एक अलग-अलग तरीका हो सकता है ध्यान रखना इस बात को पहले ही कह देता हूँ meaning should be shame ध्यान रखो ठीक है चलो तो थोड़ी फी चीजों को समझना कल से थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि main चीजे कल से शुरू होगी आज तो बस introduction था chapter का जस्ट इतना कुछ था नहीं तो main चीजे कल से शुरूआत होगी जिसमें हम detail में habitat, detail में niche के बारे में पढ़ेंगे major abiotic agent like temperature, pressure, water इन सब के बारे में पढ़ेंगे soil है, light है, इन सब के बारे में फिर हम उसके बाद biotic agent के बारे में पढ़ेंगे जैसे कि कौन कैसे जिंदा रहता है कहां से उसको energy मिलती है कोई vegetarian, non-vegetarian लोग मरते हैं तो उनकी rate क्या है, mortality rate कितनी है है ना, तो ये सारी चीजे कल पढ़ेंगे ठीक है, चलो तो कल मिलते हैं फिर टेक केर, बाई बाई, लब वी ओल